हेलो फ्रेंड वेलकम बैक टू आर फ्राग्रंसिद यूट्यूब चैनल और आज हम शुरू करने वाले एंबॉक्सिंग डियोर के सवाज अलेक्जिर पर्फियूम की जो की 100 ml में एवेलेबल है और 60 ml में भी यह आता है और दोस्तों सवाज अलेक्जिर की बात करें तो यह आ आपको मिलेगा और दोस्तों बात करें तो डिजाइनर ब्रेंड में डियोर कीसब से जादा महेंगी फ्रेग्रेंस में से एक है डियोर सुपा जलेक्जिर बाकि क्रिश्ट्टन डियोर की एक pride पाज एलेक्जी 100 ml की कोस्टिंग है 18-19000 का यह आपको मिलेगा 100 ml और बात करें 60 ml की दूसरे वेरियंट की तो आपको ज्यादा बड़ा नहीं है और नीचे देख लेते हैं सबसे पहले नीचे आप देख सकते हैं काफी सारी डिटेल्स दी गई है और इसका बैच कोड भी आप यहाँ पर देख सकते हैं 3-0-1 जो की क्लियरली हम देख पाएंगे जब इसकी सैलोफेन को उतारेंगे और क्रिस्टन डियर का एक स्टीकर आप यहाँ पर देख सकते हैं सीडी लिखा हुआ और पीछे भी थोड़ी बहुत डिटेल्स शायद नहीं है सारी जो डिटेल्स है वो नीचे बॉटम पर ही है इसका बार कोड और इसका बैच कोड और काफी सारी डिटेल्स है अब जल्दी से बॉटल क तो आप यहाँ पर देख सकते हैं बॉक्स पर और सारी डिटेल्स सब आप क्लियरली देख पाएंगे नीचे बॉक्स के बॉटम पर यह इसका बैच कोड 3 के 01 और काफी सारी डिटेल्स यहाँ पर भी दिगए इंग्रेडियंट्स डिटेल्स और दोस्तों क्रिस्चन डियर एक made in friends brand है और बॉटल को बाहर निकाल लेते हैं जल्दी से और दोस्तों यह बॉटल सामने आ गई हमारे बाहर काफी ज्यादा आई-केचिंग बॉटल यह डियर की है और आप देख सकते हनी बी का एक साइन यहाँ पर बॉक्स पर तो काफी प्रीमियम क्वालिटी है बॉक लगती देखने में बड्ट जैसे जैसे जूस का मोता जाएगा तो आपको यह डार्क बल्यू लगेगी बॉटल लाइट में अगर आप इसको देखेंगे बट अभी जो आप वीडियो देख रहे हूंगे तो यह आपको डार्क ब्लैक ही लगेगी देखने पर और हमें भी ब्लाइक ही लग रही है बड़ जूस कम होगा जैसे जैसे बॉटल में तो यह आपको डार्क ब्लूइश लगेगी नीचे देख लेते हैं एक बार नीचे काफी सारी डिटेल्स दी गई है और मतलब काफी बारी की से लिखा गया जो आपको दीखनी पाएगा अगर बैच कोड की बात करें तो बॉटल के नीचे आप इसका बैच कोड देख सकते हैं इस कॉर्णर पर 3-0-1 जो बैच कोड हमने बॉक्स पर देखा था यह दोनों बैच कोड वैरिफाई हो रहे हैं आप आपस में देख सकते हैं और थोड़ी बहुत डिटेल्स यहां पर साइड में भी दी गई हैं काफी कुछ लिखा हुआ है तो यह काफी मतलब बारी की से लिखा गया इस बॉटल पर अगर आप ध्यान से देखते हैं तो ही आपको ध्यान से दिख पाता है तो काफी सारी डिटेल्स बॉटल के नीचे मेंचान है बॉटम पर और क्रिश्चन डियर का साइन आप यहां पर देख सकते हैं काफी अच्छे से बनाई गई है बॉटल को और काफी प्रीमियम क्वालिटी है बॉटल की कैप भी देख ले था दोस्तों और दोस्तों मैं आपको दिखाना जाओंगा हनी बी का लोगों क तो यह भी काफी ज्यादा प्रीमियर में मैंटलिक कैना और दोस्तों यहां ग्वालिटी एक करें अब कैसी और थोड़ी-थोड़ी hot notes जो इसके अंदर डिली हो वो है lavender की उसको भी feel कर पा रहा हूं और साथ-साथ base notes की बात करें तो आपको sandalwood और amber जैसी notes को भी feel करने को मिल जाता है तो काफी स्यादा warm, spicy, fresh fragrance भी आप इसे कह सकते हैं थोड़ी बहुत क्योंकि lavender की note की वज़े से आपको fresh, spicy भी लगेगा तो एक warm, spicy, fresh, spicy scent है जिसके अंदर आपको prominent cinnamon, cardamom, lavender, sandalwood, amber ऐसी notes को sniff करने को मिल जाता है और दोस्तों सच में बहुत ही ज्यादा luxurious fragrance है, काफी ज्यादा prominent, अगर आप इस fragrance को wear करते हैं तो आप काफी ज्यादा modern और sophisticated लगने वाले fragrance को wear करके, बहुत ही ज्यादा high class fragrance है, जितनी यह वर्दी है, मतलब जितनी expensive है, उतनी वर्दी भी ऐसा नहीं है, कि बहुत ज्यादा expensive fragrance बना दियोर वालोंने, बट डियोर की जो भी fragrance है, वो totally worth है, मतलब आप 18,000 रुपे घर्च कर रहे है, 100 ml fragrance के लिए, तो totally worth है, अगर आप इसके 3-4 spray भी लगाते हैं वो भी आपको पूरा दिन compliments देंगे, मतलब इतनी strong fragrance है, बात कर लेते हैं अब इसकी जल्दी से इसकी performance की, दोस्तों बात करें इसके projections से आज की, तो 4-5 घंटे का heavy projections से आज आज आपको मिलेगा, और वो projections से आज इतना heavy होगा, 2-3 feet तक easily लोग आपको judge कर पाएंगे, आपको notice कर पाएंगे, और आपको compliments भी मिलेंगे बहुत सारे, और दोस्तों ये थोड़ा सा ना मतलब mature month के लिए suited है, और बात कर लेदे अगर आप ये किस season के लिए appropriate है, तो fall and winter ही appropriate weather रहेगा, क्योंकि एक warm spicy scented dense ingredient का use किया गया है, rich quality के ingredients है, cinnamon, cardamom, sandalwood, amber, ये सब notes का, बहुत ही rich ingredient का use किया गया है, तो fall and winter ही इसका appropriate weather रहने वाला, मतलब कम सर्दी और ज्यादा सर्दी, spring और summer के लिए fragrance नहीं और दोस्तों ये mature men's पर ही ज्यादा suited रहेगी, अगर आपकी age above 30 है, 35 है तो आपके ओपर ज्यादा suitable रहेगी ये fragrance, काफी ज्यादा mature fragrance है, और दोस्तों बात कर लेते हैं इसकी longevity की, तो longevity की बात करें तो 8 से 9 घंटे इसकी longevity कहीं नहीं गई, मतलब 8 से 9 गंटे तक काफी ज्यादा last करें आपकी skin पर भी और आपके कपड़ों पर भी, तो दोस्तों मतलब every pen is must worth for this fragrance, मतलब बिल्कुली वर्दी fragrance है, ऐसे ये काफी ज्यादा expensive है, तो बिल्कुल वर्दी ने बहुत है, वर्दी है, काफी अच्छी fragrance है, high class है, mature है, sophisticated है, आपको और म सबसे ज्यादा best time रहने वाला है, वियर करने का, evening time में वियर करें आप इसको fall और winter के time में, तो काफी ज्यादा और अच्छी लगेगी ये fragrance आपके ओपर, तो दोस्तों इसका decant भी, इसका retail pack दोनों हमारे पास available है, और दोस्तों इनकेस अगर आपका budget नहीं है, काफी ज्या वाली feel देगा कम budget में, तो वो है लताफा का असद, मतलब ये 18,000 की चीज 100 ml और ये 1800 की चीज भी नहीं है, तो मतलब 10 गुना से भी कम price में आपको लताफा असद मिल जाएगा, जो कि डियोर सवाज एलेक्जिर का अच्छा लोन है, तो आप इस fragrance को भी try कर सकते हैं, अगर आ आपने अच्छे feedback सुनें, आपकी list में है कि मुझे डियोर सवाज एलेक्जिर एक बार तो try करना ही करना है, तो दोस्तो इसका decant भी हमारे पास available है, 5 ml का, आप वो लेकर try कर सकते हैं, काफी अच्छी fragrance है, तो बिल्कुल purchase कर सकते हैं, इसका retail pack, इसका decant, दोनों हमारे पास available है, तो आप हमारी website visit कर सकते हैं, और इसका decant, इसका retail pack, वहाँ से order कर सकते हैं, तो दोस्तो यह थी आज के unboxing video, डियोर सवाज एलेक्जिर की मिलते हैं, आप से जल्दी नेक्स वीडियो में